नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश में वित्त विभाग ने एक नया सर्कुलर जारी किया है जो सरकारी नौकरियों से संबंधित और कई सारे निर्णय इसके आधार पर लिए गए हैं। तो एक खबर है, मैं आपको बहुत शॉर्ट में एकदम काम की बातें बता देता हूं कि इसमें आपके लिए जानने लायक क्या है। जैसे सबसे पहले तो ये समझते हैं, आपने कल आप सबके व्हाट्सएप पर भी आया होगा 18 नवंबर 2024 भोपाल, और ये वित्त विभाग द्वारा जारी किया गया है सभी विभागों को। इसमें सबसे बड़ी चीजें जो है वो ये हैं, जो आपको सबसे पहले यहाँ पे पॉइंट नंबर वन पे जाना है। बहुत सारी चीजें लिखी हैं, मैं बस आपको काम की बातें बताऊंगा। सीधी भर्ती के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए कार्रवाई हेतु पत्र कर्मचारी चयन मंडल, लोक सेवा आयोग, अन्य संस्था को प्रेषित किए गए हैं। देखो, जिनकी नियुक्ति की जा चुकी है परंतु कार्यभार ग्रहण किया जाना शेष है, परीक्षा परिणाम के आधार पर नियुक्ति पत्र जारी किया जाना शेष है, है ना, वो सभी भर्ती प्रक्रिया अक्टूबर 2024 तक जिनका नोटिफिकेशन जारी हो चुका हो या जिनका किसी भी प्रकार से कोई भी मामला पेंडिंग है वो निरस्त नहीं किया जाएगा। एक ये सबसे बड़ी बात है। बाकी इसमें बहुत सारे रिजर्वेशन से रिलेटेड, सीधी भर्ती पांच परसेंट, बहुत सारी बातें हैं। अब मैं आपको इसके आगे बताता हूं। यहां पर इनका कहना है कि पांच साल में होंगी ढाई लाख भर्तियां सरकारी नौकरियों की, और यहां पर लिखा हुआ है कि सरकार के 2024 संकल्प पत्र में पांच सालों में ढाई लाख भर्ती घोषणा के मुताबिक प्रदेश में नौकरियां मिलेंगी। वित्त विभाग ने इस संबंध में सभी विभागों को सोमवार को एक सर्कुलर जारी किया है, जिसमें वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन की सभी भर्तियों के लिए अब जो भी प्रक्रिया चल रही थी वह निरस्त नहीं होगी, जारी मानी जाएगी। और सामान्य प्रशासन विभाग ने नवंबर 2022 में आदेश जारी कर इन भर्तियों पर जो आदेश दिए थे वो भी निरस्त कर दिए गए हैं, है ना। अब सर्कुलर में यह भी बताया गया कि 30 अक्टूबर 2024 तक सीधी भर्ती की सभी प्रक्रियाएं जो चलती रही है जारी रहेंगी। इसमें वो प्रक्रिया शामिल है जिनमें खाली पदों की जानकारी एमपीपीएससी, कर्मचारी चयन मंडल, अन्य एजेंसियों की भर्ती के लिए पत्र लिखे गए थे। तो एक तो जो भी खाली भर्तियां हैं उसके बारे में जानकारी, जिनके रिजल्ट रुके हुए हैं, जिनकी ज्वाइनिंग रुकी हुई है, जिनको ज्वाइनिंग लेटर देना बाकी है, ये जो भी प्रक्रिया है ये सब इन्हें जल्दी से जल्दी खत्म करना और इसमें कुछ भी मामला निरस्त नहीं होगा। दूसरी बात, इनका यह कहना है इस सब में जो लिखा हुआ है कि अब से जो है हर साल इनके कैलेंडर भी प्रॉपर जारी होंगे और समय पे बताया जाएगा कि कब कौन सी भर्ती आनी है, कौन सा एग्जाम होना है, ये सारी जानकारियां यहां पर हैं। इतनी ही काम की बातें हैं, छोटी छोटी चीजें और लिखी हुई है जो आप चाहें तो वीडियो को रोक के यहाँ पे पढ़ सकते हैं, लेकिन उनसे कोई खास हमारा लेना देना है नहीं। इतनी ही खबर है। और कुछ अपडेट आता है मैं आपको बताऊंगा। और मैं ये तो इस मामले में मेरा मूड तो बड़ा सिंपल है कि भाई जब वैकेंसी आएगी तभी हम तो कोई भी चीज को सही मानेंगे। खबरें आती रहती हैं, चलती रहती हैं, जब वैकेंसी आएगी, नोटिफिकेशन आएगा, उसको ही सत्य मानने के अलावा अब हमारे पास कोई ऑप्शन बचा नहीं है। तो फिलहाल ये न्यूज आई है, ये अपडेट आया है, तो मैंने सोचा छोटी सी एक वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे दी जाए। Thank you.